हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम लोग जिस मूवी का एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं ये मूवी बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस है। इस मूवी का नाम radius है। सो गाइस, मूवी के स्टार्टिंग में हम लोग को एक आदमी का एक्सीडेंट हुआ दिखाई देता है। उसके सर से काफी तेज खून बह रहा होता है। जहां पर उसका एक्सीडेंट हुआ होता है दूर दूर तक वहां पर कोई भी दिखाई नहीं दे रहा होता है। वो पैदल ही मदद मांगने के लिए उस सड़क से आगे बढ़ता है। उसको उसकी ओर एक कार आती हुई दिखाई देती है, जिसके बाद में वो उससे लिफ्ट मांगने के लिए उसको हाथ देता है। वो कार बस उसके पास आकर रुकने ही वाली होती है कि अचानक से वो कार बेकाबू होकर रोड के बाहर जाकर टकरा जाती है और उस कार के ड्राइवर की अचानक से मौत हो जाती है। ये देखकर वो जो आदमी होता है वो बिल्कुल समझ नहीं पा रहा होता है कि आखिरकार इसे क्या हो गया है। अब इसके बाद में ये आदमी उस कार के ड्राइवर का फोन निकाल के 911 पर कॉल करता है और यहाँ की जो पूरी सिचुएशन होती है उस पूरी सिचुएशन को बताने की कोशिश करता है। लेकिन जब 911 वाला जो कस्टमर केयर होता है उसका नाम पूछता है तो वो अपना नाम नहीं बता पाता है, क्योंकि उसे अपना नाम याद ही नहीं होता है। अब यहाँ पर वो आदमी काफी ज्यादा घबरा जाता है और फोन को काट देता है। उसे ये समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिरकार मेरा नाम क्या है और मेरी याददाश्त के साथ में क्या हुआ है। इसके बाद में अब वो अपनी जेब से पर्स निकालकर ड्राइविंग लाइसेंस और अपनी आईडी को निकालता है। इसमें वो अपना नाम देखता है जिसमें उसका नाम लियम हार्टवेल लिखा होता है। अब लियम वहाँ से तुरंत निकल जाता है और मदद मांगने के लिए फिर से थोड़ा बहुत आगे बढ़ता है। वो थोड़ी ही दूर जाता है तो उसे एक कॉफी शॉप दिखाई देती है और वो उस कॉफी शॉप के अंदर चला जाता है। लेकिन जैसे ही वो कॉफी शॉप के अंदर पहुंचता है वहां के जितने भी लोग होते हैं वो फिर से मर जाते हैं। सबकी आंखें व्हाइट कलर की हो जाती हैं। एक कार भी उसकी ओर आ रही होती है, उस कार का ड्राइवर की भी मौत हो जाती है। लियम को अब यहाँ पर बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है, इन लोगों की मौत कैसे हो रही है। यहाँ पर उसको अब यही लग रहा होता है कि शायद हवा में कोई ऐसा जहरीला वायरस है जिससे लोगों की काफी ज्यादा रहस्यमय मौत हो रही है। इसके बाद में लियम अपने ड्राइविंग लाइसेंस पर अपने घर का पता देखता है और वो सीधा अपने घर चला जाता है। अब लियम जब यहाँ पर अपने घर में पहुंच जाता है तब उसे यहाँ पर कुछ भी याद नहीं आ रहा होता है। वो टीवी पर न्यूज़ देख रहा होता है और न्यूज़ पर उसी के द्वारा मरे हुए लोगों के बारे में न्यूज़ चल रही होती है। लेकिन यहाँ पर अभी लियम को पता नहीं होता है कि उसी की वजह से यहाँ पर ये लोग मर रहे हैं। लियम के घर के बाहर एक ट्रैक्टर के साथ में फार्मर उसको दिखाई देता है। लियम उसे ये वार्निंग देते हुए कहता है, तुम यहाँ से जल्दी से अपने घर चले जाओ, हवा में कोई ऐसा वायरस है जो लोगों की बहुत ही ज्यादा रहस्यमय मौत कर रहा है। लेकिन यहाँ जो फार्मर होता है वो काफी दूर होता है और उसे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा होता है, इसलिए वो फार्मर लियम की तरफ बढ़ता है। लेकिन वो जैसे लियम के थोड़ा करीब आता है उसकी भी मौत हो जाती है। लियम को अब यहाँ पर थोड़ा बहुत शक होने लगता है कि ये सब जो हो रहा है शायद उसकी वजह मैं ही हो सकता हूँ। वो इस चीज को टेस्ट करने के लिए एक प्रैक्टिकल करता है और ये प्रैक्टिकल वो एक कौवे के ऊपर करता है। जैसे ही वो कौवे के पास में जाता है वो कौवा भी मर जाता है। अब लियम को यहाँ पर पूरी तरीके से कंफर्म हो गया है कि उसी के वजह से लोगों की मौत हो रही है, लेकिन उसे पता नहीं चल पा रहा है कि आखिरकार लोग मर क्यों रहे हैं।
अब इसके बाद में लियम अपने आप को घर के पास में एक स्टोर रूम में छिपा लेता है और लोगों को अपने पास में आने से रोकता है। लेकिन हम लोग को अगले ही पल उसके घर में पुलिस आती हुई दिखाई देती है। वो पुलिस लियम के यहाँ पर इसलिए आती है क्योंकि उसका एक्सीडेंट हुआ होता है और उसकी कार अभी तक एक्सीडेंट स्पॉट पर ही होती है, इसीलिए पुलिस वाले उससे कुछ पूछताछ करने के लिए आते हैं, लेकिन लियम उनके सामने बिल्कुल नहीं निकलता है। इसके बाद में जो पुलिस होती है वो फिर से वापस लौट जाती है। थोड़ी देर बाद जब यहाँ से पुलिस चली जाती है, उसके कुछ ही समय बाद में हम लोग को एक लड़की उसके घर में आती हुई दिखाई देती है। लियम उस लड़की को दूर से ही देख रहा होता है। वो जो लड़की होती है उस घर में काफी देर तक खटखटाती है और इंतजार करती है, लेकिन कोई भी नहीं निकलता है। इसके बाद में उस लड़की की नजर अचानक से लियम के ऊपर पड़ती है और वो लियम की ओर बढ़ना स्टार्ट कर देती है। लियम से वो लड़की ये बोलती है कि तुम लियम हार्टवेल हो। लियम इसको अपने पास आने से पहले रोकता है, लेकिन वो लड़की बिल्कुल भी नहीं रुकती है और उसके पास में और भी करीब आती चली जाती है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा अलग सीन होता है। वो लियम के पास में आ तो जाती है, लेकिन उस लड़की को कुछ भी नहीं होता है। वो लड़की सबसे पहले अपना नाम यहाँ पर रोज बताती है। ये जो रोज होती है उसकी भी याददाश्त चली गई होती है और वो साथ में ये भी बताती है कि जिस कार का एक्सीडेंट हुआ होता है मैं भी उसी कार में थी, यानी कि हम दोनों लोग एक ही साथ में थे। मुझे पिछला याद कुछ भी नहीं आ रहा है और मैं तुम्हारे साथ थी, इसीलिए मैं तुम्हारे पास में आई हूँ, और क्योंकि और कहाँ पर जाना है ये मुझे पता नहीं है, यहाँ तक कि मुझे मेरा नाम भी नहीं पता था। अब यहाँ पर लियम और रोज काफी देर तक बातें करते हुए हम लोग को दिखाई देते हैं। लियम जो होता है वो मरने वाली बात उसको यहाँ पर अभी नहीं बताता है, क्योंकि लियम ये सोचता है कि शायद वो गलत है, उसकी वजह से कोई नहीं मर रहा है, अगर कोई मरता तो इस लड़की की भी मौत हो जाती। अब थोड़ी देर बाद में लियम और रोज दोनों लोग जहां पर एक्सीडेंट हुआ होता है उसी जगह पर जाकर कुछ थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं। जब वो लोग वहां पर एक्सीडेंट स्पॉट पर जाते हैं तो लियम को उसकी ओर आता हुआ एक जीव दिखाई देता है और ये जीव भी इस बार नहीं मरता है। अब यहाँ पर लियम को ये लगने लगता है कि शायद सब कुछ ठीक हो गया है और ये भी हो सकता है कि मेरी वजह से कोई मर ना रहा हो। लेकिन इसके बाद में जब वो लोग वहाँ से निकलते हैं तो उन लोगों की तरफ एक पुलिस वाली आती हुई दिखाई देती है जो उनके घर में लियम से पूछताछ करने के लिए गई हुई होती है, लेकिन लियम वहाँ पर नहीं मिलता है, इसलिए वो पुलिस वाली लियम को यहीं से मुलाकात करती हुई दिखाई देती है। लेकिन रोज यहाँ पर रुकती नहीं है, वो थोड़ा दूर चली जाती है। जैसे ही वो थोड़ा दूर जाती है लियम से, उसी दौरान उस पुलिस वाले की मौत हो जाती है, उसकी भी आईज सफेद पड़ जाती हैं। ये देखकर लियम फिर से काफी तेज चौंक जाता है और साथ में ये सब देखकर रोज काफी डर जाती है। अब लियम उसको पूरी सच्चाई पूरी तरीके से बता देता है। लियम अब रोज को एक खाली जगह पर ले जाता है और उसको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाता है कि आखिरकार मेरे साथ में क्या हो रहा है। शुरुआत में रोज इससे काफी ज्यादा दुखी हो जाती है क्योंकि लियम ने उसको पहले क्यों नहीं बताया है, इसलिए लियम से वो काफी ज्यादा गुस्सा होती है। लियम रोज से ये कहता है कि अगर तुम मेरे साथ में रहो और तुम्हारे मेरे साथ में होने से सब कुछ नॉर्मल रहता है और जैसे ही तुम दूर चली जाती हो मैं सभी लोगों के लिए फिर से खतरा बन जाता हूँ और लोगों की जान जाने लगती है।
लियम को अभी ये लग रहा होता है कि शायद उसकी बॉडी या फिर ब्रेन में कोई प्रॉब्लम हो गया है, इसलिए वो चेकअप कराने के लिए एक हॉस्पिटल में जाता है। रोज भी उसी के साथ में जाती है क्योंकि अगर वो नहीं जाएगी तो लियम की वजह से लोगों की जान चली जाएगी। उस हॉस्पिटल में यहाँ पर हम लोग को काफी लोग दिखाई देते हैं। लियम अब डॉक्टर के पास में जाकर अपना टेस्ट करवाता है। वो वहाँ पर टीवी में चल रहे न्यूज को भी सुनता है। न्यूज में ये बता रहे होते हैं कि जितने भी लोग यहाँ पर अभी तक मरे हुए हैं उन सब में लियम हार्टवेल का हाथ हो सकता है, जिसके बाद में जितनी भी पुलिस होती है वो लियम को ढूंढना स्टार्ट कर देती है। हॉस्पिटल में भी हम लोग को पुलिस दिखाई देती है। लियम को अब यहाँ पर जल्दी से अपनी रिपोर्ट लेकर वहाँ से निकलना होता है। वो डॉक्टर से अपनी रिपोर्ट लेता है और अपनी रिपोर्ट के बारे में पूछता है कि आखिरकार क्या प्रॉब्लम है, लेकिन डॉक्टर यहाँ पर यह कहता है कि, कि तुम्हारे में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तुम पूरी तरीके से ठीक हो। अब इसके बाद में पुलिस लियम को देख लेती है और उसकी तरफ बढ़ती है। लियम उन सभी लोगों से भागकर एक लिफ्ट में चला जाता है, लेकिन यहाँ पर रोज बाहर ही रह जाती है। लिफ्ट में कई सारे लोग होते हैं। लियम यहाँ पर काफी ज्यादा डर जाता है और ये सोचता है कि अब ये सब लोग मेरी वजह से मर जाएंगे, लेकिन रोज भी लियम के radius में ही रहने का प्रयास करती है। जैसे जैसे लिफ्ट नीचे चली जाती है वैसे वैसे रोज भी सीढ़ियों की मदद से वो भी नीचे आ जाती है। आखिरकार ग्राउंड फ्लोर पर वो दोनों लोग एक दूसरे से फिर से मिल जाते हैं और किसी लोगों की भी जान नहीं गई होती है। अब वो दोनों लोग सीधा हॉस्पिटल से वहां से निकलकर एक सुनसान जगह पर चले जाते हैं। थोड़ी देर बाद में वो दोनों लोग न्यूज में ये सुनते हैं कि जो रोज है उसका एक हस्बैंड होता है जो उसको घर आने के लिए बोल रहा होता है। रोज को यहाँ पर नहीं पता होता है कि मेरा कोई हस्बैंड भी है। जब ये पता चल जाता है कि रोज का एक हस्बैंड भी है तो रोज लियम से ये कहते हैं कि हमें शायद मेरे हस्बैंड के पास में जाना चाहिए और हम लोग उससे कुछ मदद मांग सकते हैं। इसके बाद में लियम और रोज दोनों ऐसा ही करते हैं। अब वो दोनों लोग उसके हस्बैंड के पास में जाते हैं। उसका हस्बैंड उसको दिखाई देता है। सैम जो होता है रोज को देखकर यहाँ पर काफी ज्यादा खुश हो जाता है। वो दोनों लोग सैम को अपनी प्रॉब्लम बताते हैं। स्टार्टिंग में जो सैम होता है उसे ये सब समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिरकार ये लोग मुझे बताना क्या चाहते हैं, लेकिन बाद में वो उन दोनों की मदद करता है। वो सैम जो होता है वो उन्हें अपने घर में छिपाकर रहने के लिए रख लेता है। सैम रोज से अपने बारे में बात करता है, लेकिन रोज जो होती है उसे सैम के बारे में बिल्कुल भी याद नहीं होता है। वो उसे पूरी तरीके से भूल चुकी होती है। अब रोज और लियम कुछ समय तक उसी घर में ही रहते हैं। रोज उस घर में जाकर कुछ सामान वगैरह को चेक करते हुए हम लोग को दिखाई देती है। वो चेक इसलिए करती है कि शायद उसे थोड़ा बहुत कुछ याद आ सके। इसी के बीच में रोज को एक फोटो मिलती है। ये फोटो जो होती है वो उसके ट्विन सिस्टर की होती है। अब यहाँ पर रोज को थोड़ा बहुत कुछ धुंधला धुंधला याद आने लगता है। उसे ये याद आता है कि जो उसकी सिस्टर होती है वो कहीं खो गई होती है, जिसको ढूंढने का काम मैं कर रही थी। लेकिन जब रोज उसको ढूंढने में नाकाम हो जाती है, फिर उसके बाद में वो सुसाइड करने के लिए एक ब्रिज के ऊपर चली जाती है, जहाँ पर उसकी मुलाकात लियम नाम के एक आदमी से होती है।
वो उसे सुसाइड करने से रोकता है। इसके बाद में रोज ये जाकर सीधा सबसे पहले लियम को बताती है कि तुमने मेरी जान बचाई थी। लियम और रोज यहाँ पर काफी करीब आ चुके होते हैं। इसके बाद में जो रोज का हस्बैंड यानी कि सैम होता है, ये सब देखकर काफी जलने लगता है। इसके बाद में वो रोज को अकेले में बुलाकर ये बात करता है और ये पूछता है कि आखिरकार तुम ये आदमी को कैसे मिली हो और तुम इस आदमी को कब से जानती हो। रोज ये बताती है कि मैं इस आदमी से बस एक्सीडेंट के बाद में ही मिली हूँ। अब इसके बाद में जब नेक्स्ट डे होता है तब सैम ना चाहते हुए भी पुलिस को कॉल कर देता है और ये बात वो अपनी वाइफ रोज से और लियम दोनों से बता देता है कि मैंने पुलिस को कॉल कर दी है, वो लोग आते ही होंगे, वो लोग तुम्हारी पूरी मदद करेंगे क्योंकि मैंने उन सभी लोगों को तुम्हारी पूरी प्रॉब्लम बता दी है और वो लोग इन सभी लोग के लिए तैयार हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पर लियम सैम से ये कहता है कि तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वो जल्दी से वहाँ भागने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन कुछ ही पल बाद वहाँ पर पुलिस आ जाती है। पुलिस जो होती है वो सबसे पहले सैम को पकड़ लेती है और एक कार में बैठा देती है और इसके बाद में लियम और रोज दोनों को पकड़ लेती है। लियम को जब वो लोग हथकड़ी लगाकर घर से बाहर निकाल रहे होते हैं, यानी कि दोनों को अलग कर रहे होते हैं, जबकि लियम और रोज दोनों लोग चिल्लाकर ये कह रहे होते हैं कि हम दोनों को प्लीज अलग मत करो, हम लोगों को साथ में ले जाओ, लेकिन वो ये सब नहीं सुनते हैं और थोड़ी दूर जैसे ही लियम को रोज से अलग ले जाते हैं, इसके बाद में जितने भी पुलिस वाले होते हैं वो सभी लोग वहीं पर ही मर जाते हैं। अब इसके बाद में घर के पीछे वाली जो पुलिस होती है जिसने सैम को पुलिस की कार में डाला हुआ होता है, वो भी लियम की तरफ आता है और उसकी भी मौत हो जाती है। अब यहाँ पर लियम और रोज दोनों लोग काफ़ी ज़्यादा रो रहे होते हैं, वो बिल्कुल भी हेल्पलेस होते हैं, वो कुछ भी कर नहीं सकते हैं। अब इसके बाद में लियम और रोज सब लोगों से दूर एक सुरक्षित जगह पर चले जाते हैं जहां पर कोई भी नहीं होता है। वहां पर उन लोगों का एक कैबिन होता है जहां पर वो दोनों कुछ समय तक रहते हैं। रोज वहां की कई सारी चीजें चेक कर रही होती है और उसे कई सारी चीजें अपने बहन के रिलेटेड मिलती हैं और साथ-साथ में उसकी भी फोटो मिलती है। थोड़ा बहुत और ढूंढने के बाद में रोज को यहाँ पर एक उसको डायरी दिखाई देती है जिसमें उसके बहन को मारने की सारी प्लानिंग लिखी हुई होती है और ये सारी जो प्लानिंग होती है वो लियम ने ही लिखी होती है। अब यहाँ पर रोज को काफी बड़ा झटका लगता है क्योंकि अगला नंबर जो होता है वो रोज का ही होता है, यानी कि लियम एक सीरियल किलर होता है। जब उस रात जब रोज सुसाइड करने वाली होती है तब लियम ने उसको पहले रोक लिया होता है और रोकने के बाद में उसे वो किडनैप करने वाला होता है। उन लोगों का एक्सीडेंट हो जाता है और वो दोनों की याददाश्त चली जाती है। लिली को भी वो पहले ही मार चुका होता है और इसके बाद में रोज का नंबर आ चुका होता है। रोज ये बात जानकर काफी ज्यादा दुखी हो जाती है। लियम उसको मारने वाला होता है और लियम ने लिली को भी मारा हुआ होता है। रोज यहाँ अभी तक लियम को काफी अच्छा इंसान मानती थी, लेकिन वो एक सीरियल किलर निकलता है। लियम जो होता है वो इस समय बाहर होता है। वो एक तालाब में अपनी बोट पर बैठा हुआ होता है। उसे वहाँ पर एक रिंग मिलती है और फिर बाद में लियम को भी कुछ बहुत याद आने लगता है। उसको भी ये याद आता है कि लिली को उसने किडनैप किया था और किडनैप करने के बाद में उसी तालाब में फेंक दिया था अब लियम को भी रोज के बारे में पूरा सब कुछ पता चल जाता है और अपने बारे में भी पता चल जाता है कि वो एक सीरियल किलर होता है। ये जानकर लियम भी काफी दुखी हो जाता है। रोज सीधा अब गन लेकर लियम के पास में जाकर उससे ये पूछती है कि तुमने लिली को क्यों मारा था और मुझे तुम क्यों मारने वाले थे। रोज यहाँ पर काफी ज्यादा गुस्से में होती है। वो लियम को मारना चाहती है लेकिन उसकी उंगली ट्रिगर पर नहीं दब पाती है। शायद वो ये जानती है कि अब जो लियम मेरे सामने है वो पहले वाला लियम नहीं है। इतने में ही उनके घर के पास के कुछ गुंडे उन लोगों के बीच में आ जाते हैं, जो कि बाद में उन दोनों को वो लोग टॉर्चर करने लगते हैं। अब यहाँ पर लियम को कुछ ऐसा करना पड़ता है जिसको वो बिल्कुल भी करना नहीं चाहता है, लेकिन वो लोग उसको टॉर्चर कर रहे होते हैं, इसलिए लियम को ये सब करना पड़ता है। वो जैसे ही रोज से थोड़ा दूर जाता है, जिसके बाद में वहाँ पर जितने भी लोग होते हैं वो मर जाते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ी बहुत लड़ाई झगड़ा होता है, जिसके बीच में उसकी गोली रोज को लग जाती है। लियम रोज को कार में बैठाकर सीधा हॉस्पिटल ले जाता है। डॉक्टर इसके बाद में रोज को एक स्ट्रेचर पर लेटाते हैं और ऑपरेशन थिएटर में ले जाकर उसका इलाज करने वाले होते हैं। लियम यहाँ पर अब एक जगह खड़ा होकर सब देख रहा होता है और रोज जो होती है वो उससे दूर जा रही होती है। लियम के पास से काफी सारे लोग होते हैं। लियम के मन में यही चल रहा होता है कि रोज अभी मुझसे दूर जाएगी और यहाँ पर सारे लोग मर जाएंगे। अब लियम के पास में सिर्फ एक ही रास्ता होता है, वो अपने आप को मार लेता है। एक गन को निकालता है, वो अपने हेड पर एम करता है और सीधा अपने आप को ही मार लेता है। और इसके बाद में मूवी का एंड होता है। सो दोस्तों, ये थी हमारी काफ़ी ज़्यादा मिस्ट्री से भरी मूवी जिसका नाम है radius. उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। ऐसे ही और भी एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को चेकआउट करिए। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।